दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम HafteKiBaat के साथ मैं उर्मिलेश। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के नतीजों को ठीक से देखने के बाद जो सारे जीते हुए हारे हुए उम्मीदवारों की सूची इलेक्शन कमीशन की साइट पर आ गई है और उनके बीच का जो गैप है, जो वोटों का अंतर है, वह भी सब कुछ सामने है। अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में क्या मुद्दे प्रमुख थे, खासकर रीजनल लेवल पर कौन से डोमिनेंट इश्यूज थे, इन सब तथ्यों के अध्ययन के बाद दोस्तों हमारा जो नतीजा है, जो हमारा जो निष्कर्ष है कि इस बार जो एक बहुप्रचारित, बहुत ज़्यादा जिसको प्रचारित किया गया है कि उत्तर प्रदेश में अवाम जो है, समाज जो है, पूरे जो लोग हैं उनमें हिंदुत्ववादी लहर दौड़ रही थी और एक हिंदुत्व की लहर में ये चुनाव भारतीय जनता पार्टी ने जीत लिया। और दूसरी बात ये थी कि ये जो बाईपोलर इलेक्शन है, इसमें अखिलेश यादव ने कुछ भी उठा नहीं रखा, हर तरह की कोशिश की, बहुत शानदार उनकी कोशिश थी, लेकिन फिर भी वो चुनाव हार गए क्योंकि हिंदुत्व की लहर में कुछ चला नहीं। दरअसल दोस्तों ये जो धारणा है, ये अगर नतीजों को आप देखें, क्षेत्रवार समीकरणों को देखें, जीते हुए उम्मीदवारों की सामाजिक पृष्ठभूमि को देखें, तो ये बिल्कुल सरासर गलत है। ये जो बहुप्रचारित थीसिस है उत्तर प्रदेश के इलेक्शन में हार और जीत की, इससे कई खतरे भी पैदा होते हैं। इससे ये खतरा पैदा होता है कि वाकई भारतीय जनता पार्टी ने हिंदी हार्टलैंड के, खासकर उत्तर प्रदेश जैसे प्रदेश में इस कदर हिंदुत्ववाद को स्थापित कर दिया है कि भारत की संवैधानिक जो व्यवस्था है, जो संवैधानिक मूल्य हैं, जो लोकतांत्रिक समझदारी लोगों की है, जो संवेदना है सेकुलर आपस में जो ताना बाना वर्षों का, दशकों का बना रहा है, वो सब कुछ छिन्न भिन्न हो गया है। ऐसा लगता है कि कुछ बचा नहीं है। दरअसल ये भी दोस्तों एक हाइपरबोलिक, ये अतिशयोक्तिपूर्ण बात है। निश्चित रूप से समाज के ताने बाने को भारतीय जनता पार्टी ने और उसके समर्थित संगठनों ने काफी डिसरप्ट किया है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन उस ताने बाने को जनता ने जोड़ा भी है, किसान आंदोलन ने जोड़ा है। पूर्वांचल में उत्पीड़ित समाज के लोगों ने माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोगों के साथ एकता करके जोड़ा है। इसलिए दोस्तों मैं आपके सामने कुछ ठोस तथ्य आज रखना चाहता हूं।
पहली बात तो यह है कि हमारे जैसे समाज में जो चुनाव जीते जाते हैं, चुनाव जो लड़े जाते हैं, उसमें सिर्फ आम जनता, अवाम का दिल ही नहीं जीता जाता। लोगों के दिमागों में आप क्या करना चाहते हैं, क्या, कैसा आप क्या बातें कह रहे हैं, समाज के बारे में आपकी क्या सोच है, ये उन लोगों के दिमागों में बैठाना भी होता है। और ये काम भारत के मेन स्ट्रीम मीडिया द्वारा, जो भारतीय जनता पार्टी का काफ़ी समर्थक ही नहीं है बल्कि एक तरह से यूं कहा जाए उसका भोंपू बना हुआ है, तो वो लोगों के दिमागों में एक ही तरह की बात भरते हैं और वो जो बात है वो जाहिर है विभेद पैदा करने वाली बात है। इसका जवाब दो ही तरह से संभव है। एक तो ये कि इसके विपक्ष में जो खड़ा है मुख्य शक्ति किसी भी सूबे में या देश में, वह संवैधानिक मूल्यों को लेकर न केवल कंसिस्टेंट हो बल्कि वो फाइटर भी हो, वो संघर्षशील भी हो, जिसको बहुत सारे लोग कहते हैं कि इस तरह की पॉलिटिकल सिचुएशन में एक स्ट्रीट फाइटर चाहिए तभी चुनाव आप जीत सकते हैं। बंगाल का जब चुनाव लड़ा जा रहा था तो ममता बनर्जी के पक्ष में जो सबसे बड़ी दलील दी जाती थी कि वो स्ट्रीट फाइटर हैं और वो डरती नहीं है। अगर आप डर जाएंगे तो आप मर जाएंगे। ये बड़ी गांव की कहावत है, गांव घर में कही जाती है। उत्तर प्रदेश में जो चुनाव लड़ रहे थे लोग विपक्ष में डबल इंजन की सरकार के, उनमें उस तरह का स्ट्रीट फाइटर वाली न तो स्पिरिट थी, और जो दूसरी बात जो बहुत जरूरी है, या तो आप स्ट्रीट फाइटर हो या फिर आपके पास जबरदस्त ऑर्गेनाइजेशनल नेटवर्क हो और आपके पास एक सुचिंतित नजरिया हो, जैसे केरल की सीपीएम के पास है, जिसमें पिनरई विजयन की सरकार वहां इतनी बार आ, आ, रिपीट की है इस बार। जैसे डीएमके के पास है, आप उनकी आइडियोलॉजी से सहमत हों या असहमत हों, लेकिन तमिलनाडु में उन्होंने एक इंक्लूसिव पॉलिटिक्स को, एक समावेशी विचारधारा को, राजनीति को स्थापित करने की कोशिश कर, करी है। और साथ में उनके पास गांव-गांव, जिला-जिला, ब्लॉक वार उनके पास संगठन भी है। अखिलेश यादव इन दोनों फ्रंट्स पर बिल्कुल, इन दोनों मोर्चों पर बिल्कुल कामयाब नहीं दिखे। न तो वो स्ट्रीट फाइटर हैं बुनियादी तौर पर, अगर देखा जाए उनका स्वभाव तो वो फाइटर भी नहीं है, स्ट्रीट फाइटर की बात छोड़ दीजिए, वो एक राजनीतिक योद्धा भी नहीं है अपने पिता की तरह।
पूरे पौने पाँच साल वो अपने घर में ही रहे या अलग अलग शहरों में रहे होंगे, लेकिन सड़क पर कभी दिखे नहीं लोगों के दुख दर्द में। चाहे वो कोरोना का दौर आया हो या इसके पहले तमाम जो परेशानियाँ गुर्बत लोगों की थी, परेशानियाँ थी, वो कभी लोगों के बीच नहीं गए। और चुनाव भी जब आया तो आपको याद होगा उन्होंने पहली जो अपनी विजय रथ यात्रा निकाली गाजीपुर से लखनऊ, वो नवंबर महीने में निकाली और जनवरी में अनाउंसमेंट हुआ चुनाव का। तो बहुत लेट वो आए और उस पर भी उनके पास न तो एक नेशनल नेटवर्क था, न उनके पास सुचिंतित कोई वैचारिकी थी। नाम तो समाजवादी पार्टी उनकी पार्टी का जरूर है, लेकिन समाजवाद में क्या-क्या है और समाजवाद क्या है ये उनकी पार्टी के आचरण और उसके सिद्धांतों में कहीं नजर नहीं आता। भारतीय जनता पार्टी अपने विचारों को लेकर बिल्कुल क्लियर थी, उसे भारत कैसा बनाना है, कैसा समाज चाहिए। योगी महाराज ने, जो मुख्यमंत्री हैं अपने उत्तर प्रदेश के, उन्होंने तो अपनी रैलियों में बुलडोजर रखना शुरू किया और बुलडोजर जो एक तरह से ध्वंस और एक तरह से दमन उत्पीड़न का एक प्रतीक है, उपकरण है, उसको उन्होंने एंटी माफिया के अपने कैंपेन का प्रतीक बना दिया, इसी रूप में प्रचारित किया। लेकिन इसके विरुद्ध प्रतीक क्या था श्रीमान अखिलेश यादव जी के पास? वो अगर चाहते तो डीएमके की तरह सामाजिक न्याय का, सामाजिक आर्थिक बदलाव के लिए एक सुसंगत राजनीति का कोई प्रतीक सामने रख सकते थे, लेकिन कोई प्रतीक नहीं आया। उन्होंने कल्याणकारी कुछ परियोजनाओं को जरूर प्रचारित किया। मसलन उन्होंने कहा कि वो आम लोगों को, उपभोक्ता को 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे। ये अरविंद केजरीवाल का फार्मूला या उनका फॉर्मेट है और एक तरह की कल्याणकारी एक राजनीति का एक सूत्र भी है। साथ में उन्होंने कहा कि किसानों को सिंचाई के लिए मुफ्त बिजली देंगे। इसके अलावा भी उन्होंने पेंशन के बारे में कहा कि पुरानी पेंशन योजना वो रिवाइव करेंगे। राजस्थान में ऑलरेडी अशोक गहलोत सरकार ने अनाउंस कर रखा है बजट में अपने, कुछ और राज्य भी अनाउंस कर रहे हैं। ये सब उनकी अच्छी योजनाएँ थी, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन सामाजिक आर्थिक बदलाव का, ट्रांसफॉर्मेशन का, सामाजिक न्याय के लिए, जिसके लिए शुरू के दौर में अपने इलेक्शन कैंपेन के उन्होंने आ, कोशिश की कि लोगों तक ये बात जाए, उन्होंने बहुत सारे लोगों को जो खासकर पिछड़ी बिरादरियों के थे उनको भारतीय जनता पार्टी से अपनी पार्टी में ले आए और उन्होंने कहा भी कि वो दुख दर्द जो लोगों का है, गरीबों का जो है, पिछड़ों का है, अकलियत का है, उसके लिए लड़ेंगे। लेकिन इसके आगे कुछ नहीं। बीच में उन्होंने फरसा गणासा उठा लिया और फरसा गणासा लहराते हुए वो परशुराम मंदिर बनाने की एक परियोजना पर आगे बढ़ गए। जब कुछ पत्रकारों ने इस पर टिप्पणियां की, या हो सकता है उनके समर्थकों में भी इसको लेकर काफी रिएक्शन हुआ हो, तो फिर वो थम गए। तो सर्वजन का बनने के चक्कर में वो सामाजिक न्याय और सामाजिक बदलाव या ट्रांसफॉर्मेशन के जो प्रतीक हैं या जो मूल्य हैं, उनसे वो बिल्कुल उनकी डिस्टेंस बन गई। और दोस्तों, दिलचस्प बात है कि आज के दौर में कोई भी मीडिया वाला भी, कोई पत्रकार, बुद्धिजीवी, लेखक या टेलीविजन चैनल या अखबार अब पार्टियों के सिर्फ जुमलों में बात करता है, नेताओं के भाषणों पर बात करता है, वो मैनिफेस्टो देखता भी नहीं। आप बताइए, इस चुनाव में मैनिफेस्टो पर कितनी बात हुई? ये अलग बात है कि पार्टियों ने भी मैनिफेस्टो को बेमतलब कर दिया है। मैनिफेस्टो में जो वो छापती हैं उसे करती नहीं है, और कई बार वो काम कर देती हैं जो मैनिफेस्टो में जिसके उलट होता है। लेकिन जो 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 अखिलेश यादव जी हैं, इन इनकी पार्टी ने एक मैनिफेस्टो लाया हर पार्टी की तरह, उसका नाम रखा 22 में 22 संकल्प। इसमें पहला था कृषि ग्रामीण विकास, महंगाई पर वार दूसरा चैप्टर था, और पांचवां चैप्टर इसमें बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर है, उस चैप्टर का नाम है सामाजिक न्याय। सामाजिक न्याय जो चैप्टर है, उस चैप्टर में उन्होंने समाजवादी पेंशन की जो पुरानी योजना इनके उत्तर प्रदेश में रही है, जो वृद्ध लोगों को, जरूरतमंद महिलाओं को और बीपीएल परिवारों को दी जाती थी, उसके हिसाब से इन्होंने कहा कि हम उसको लागू करेंगे और प्रतिवर्ष अट्ठारह हजार रुपये पेंशन के तौर पे मिलेगा। एक करोड़ गरीबों को उन्होंने ये स्कीम देने की बात की। अब आप कल्पना कीजिए, एक स्कीम ये है और ऑलरेडी उत्तर प्रदेश में पंद्रह, करीब करीब चौदह करोड़ पंद्रह करोड़ लोगों को मुफ्त अनाज सरकारी स्तर पर बांटा जा रहा है, और जो लाभार्थी कहे जाते हैं, जिनको लेकर काफ़ी चर्चा है, वो इससे मोदी सरकार, योगी सरकार से काफ़ी खुश रहे हैं। इसके अलावा छह हजार रुपये जो किसान परिवार है उनको मिल रहा है देहात में, गांव में। और इस तरह की जो स्कीम्स हैं उनके आगे आप कल्पना कीजिए कि अट्ठारह हजार पेंशन की जो स्कीम है, जो सिर्फ एक करोड़ लोगों तक है, वो वो कितनी छोटी पड़ती है, आप कल्पना कर सकते हैं। दूसरी जो, दूसरा जो उसमें उप जो खंड है वो समाजवादी कैंटीन और किराना स्टोर का है, जहां दस रुपए में भोजन थाली मिलेगी। इस तरह के प्रयोग दक्षिण भारत में बहुत हो चुके हैं, यहां तक कि अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली में भी किया है। तो ये स्कीमें उनकी सामाजिक न्याय के खंड में या अध्याय में थी। सामाजिक न्याय में एफर्मेटिव एक्शन के बारे में कोई चर्चा नहीं। आरक्षण पर जिस तरह से खतरा मंडरा रहा है, जिसको लेकर उत्तर प्रदेश के तकरीबन अट्ठावन फीसदी ओबीसी में गहरा असंतोष है मोदी सरकार से और योगी सरकार से, उसको लेकर कोई एश्योरेंस नहीं कि कैसे उनका संरक्षण करेंगे। अगर नरेंद्र मोदी जी की सरकार और आदित्यनाथ योगी जी की सरकार से दलित और पिछड़े वर्ग में गहरी नाराजगी थी, यानी अट्ठावन फीसदी अगर आबादी ओबीसी की है जिसकी गणना नहीं हुई है 1931 के बाद से, लेकिन अगर एक अनुमान है तो अट्ठावन फीसदी ये, और आप कल्पना कीजिए कि जो दलित आबादी 20 परसेंट से ऊपर है, अगर उनको ले लिया जाए, सबको ले लिया जाए, दलित आदिवासी सबको, और अकलियत में भी जो लोग ओबीसी हैं, जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं, पसमादा हैं, उन सबको लिया जाए तो कितनी बड़ी आबादी होती है। लेकिन उस आबादी के जो डायरेक्ट कंसर्न है, सबसे इमीडिएट कंसर्न है कि उनहत्तर हजार शिक्षकों की नियुक्ति की जा करने का ऐलान हो जाता है और उसमें आरक्षण 27 परसेंट भी नहीं मिलता है लोगों को, उतना भी नहीं मिलता, उससे आधे से भी कम कर दिया जाता है। लेकिन इस पर समाजवादी पार्टी का जो मैनिफेस्टो है वो कुछ भी नहीं कहता, nothing, not a single word. Akhilesh Yadav की पार्टी ने एक समय कहा था कि वो जो भारत में जनगणना होगी उसमें कास्ट को इंक्लूड कराने के लिए दबाव डालेंगे सरकार पर। इस मैनिफेस्टो में ऐसा कोई आश्वासन नहीं है। तो दोस्तों, आप कल्पना कर सकते हैं कि ये कैसी राजनीति है, कैसी वैचारिकी है, कैसा समाजवाद है और कैसी ये समाजवादी पार्टी है जिसने भारतीय जनता पार्टी जैसी पार्टी से लड़ने के लिए जो मुख्य विपक्षी दल के रूप में उभरी, बाइपोलर पॉलिटिक्स हो गई, कैसे हुई वह भी एक रहस्य है, वह एक अलग कथा है। लेकिन हमारा ये कहना है, जो भी जिन कारणों से भी हुई हो, न तो मायावती जी और न तो अखिलेश जी, इस तरह के जो इश्यूज हैं उन पर कहीं से भी कंसिस्टेंट, कहीं से भी सक्रिय, कहीं से भी गतिशील न तो दिखे और न तो डॉक्यूमेंट के स्तर पर उन्होंने इस तरह की बातें सामने रखी। तो ये वो कारण है कि सिर्फ कुछ कल्याणकारी थाली देंगे, ये देंगे, खाना देंगे, ये स्कीम्स जो मोदी योगी जी की सरकार दे रही है लोगों को, जिसमें ओबीसी सबसे बड़ा बेनिफिशरी है, दलित और अति पिछड़ा, वो ऑलरेडी वो लाभ ले रहा था उस तरह के, और उसी तरह के लाभ थोड़े बहुत आप देने का वादा करके आए थे, तो लोगों ने समझा कि भाई आपसे बेहतर तो योगी योगी और मोदी जी हैं। रही बात जो विभेदकारी नीतियां हैं, जो उनका जो एक कम्युनल जो अप्रोच है पूरे समाज और पूरे डेवलपमेंट को देखने का, उसके बारे में आप लोगों को आपने ट्रेन नहीं किया, आपने लोगों को प्रशिक्षित नहीं किया, आपने लोगों की कोई ट्रेनिंग नहीं की।
तो ये वो कारण थे कि लोग न चाहते हुए भी योगी और मोदी जी की सरकार की बेरोजगारी, महंगाई, कोरोना दौर की महामारी के दौरान भयानक स्थितियां, इन तमाम तबाहियों के बावजूद लोगों ने अगर उधर वोट कर दिया तो ये संजोग नहीं कहलाएगा। कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश की जो बैटल है वो ये कह देना कि सिर्फ और सिर्फ हिंदुत्ववादी लहर के कारण ये जीत BJP की हुई है, मैं समझता हूं कि विपक्ष के नाकामियों के कारण, या दूसरे शब्दों में कहें, थोड़ा थोड़ा कठोर शब्द हो सकता है कि नाकारा विपक्ष के कारण भारतीय जनता पार्टी को ये बड़ी जीत हासिल हुई है। तो ये दोस्तों याद रखने लायक बात है और ये तथ्यों की रोशनी में मैंने आपके सामने ये बात कही। इन्हीं शब्दों के साथ आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।